आप लोग देख रहे होंगे कि आजकल ऋषि सुनक काफ़ी चर्चा में बने हुए हैं और यूरोप में एक देश पड़ता है यूनाइटेड किंगडम, जिसे आप लोग ब्रिटेन के नाम से जानते हैं। वहाँ के प्रधानमंत्री बने हैं कौन? ऋषि सुनक। और ऋषि सुनक भारतीय मूल के हैं। अब आप लोगों के दिमाग में ये आ रहा होगा कि भारतीय मूल होता क्या है। तो देखिए, ऐसा व्यक्ति जिसका कोई पूर्वज भारतीय नागरिक था, जो वर्तमान में अन्य देश की नागरिकता या राष्ट्रीयता धारण करता है या करती है, और उन लोगों के पास उसी देश का पासपोर्ट होता है, और चूंकि इन लोगों के पास विदेशी पासपोर्ट होता है इसलिए भारत में भारत में इन्हें कोई विशेष लाभ नहीं होता है। इन्हीं लोगों को हम लोग भारतीय मूल के व्यक्ति कह देते हैं, person of India, Indian origin कह देते हैं। ठीक है, देखिए ये हमारी प्यारी पृथ्वी है और यहाँ आप देखिए ये हमारा प्यारा भारत है एशिया में, और यहाँ यूरोप जाएंगे आप लोग तो यूनाइटेड किंगडम आप लोगों को देखने को मिल जाएगा। और कुछ समय पहले भी इन्होंने चुनाव लड़ा था, उस समय लिज ट्रस चुनाव जीती थी प्रधानमंत्री का और ऋषि सुनक हार गए थे। लेकिन कुछ समय के बाद लिज ट्रस यहाँ की प्रधानमंत्री ने इस्तीफा दे दिया है और अब ऋषि सुनक यहाँ की प्रधानमंत्री बन गए। लंदन इसकी राजधानी है और आप देखेंगे कि यहाँ आप लोगों को मैनचेस्टर हो, बर्मिंघम हो, एक काफ़ी शहर चर्चा में भी रहते हैं, तो ये भी आप लोगों को यही देखने को मिलेगा, तो ये भी आप लोग याद रखिएगा। और इसका अगर हम लोग कुल क्षेत्रफल देखें ना ब्रिटेन का, तो दो है दो लाख बयालीस हजार चार सौ पंचानवे वर्ग किलोमीटर में फैला हुआ है। और यहाँ की आप देखिए अगर जनसंख्या की बात करें तो लगभग सात करोड़ के लगभग यहाँ जनसंख्या देखने को मिलेगी। और हमारे देश की देखिए 140 करोड़ देखने को मिलती है। तो ये ऋषि सुनक की कुछ और पिक्चर है, इनकी पत्नी है ये और इनके बच्चे हैं, दो बेटियां हैं इनकी, देख रहे होंगे आप लोग। ऋषि सुनक इंग्लैंड में कंजर्वेटिव पार्टी के एक प्रचलित राजनेता और व्यापारी हैं, बिजनेसमैन हैं। और ऋषि सुनक का जन्म इंग्लैंड में 12 मई 1980 को हुआ था। इनका जन्म भारत में नहीं हुआ था, ये आप लोग क्लियर याद रखिएगा। इनके पिता का नाम यशवीर और माता का नाम उषा है, जो 80 के समय में शुरुआत 80 के दशक में शुरुआती दशक में भारत के पंजाब राज्य में रहते थे। इनके परिवार एक पंजाबी हिंदू ब्राह्मण परिवार से संबंध रखते हैं। और वैसे भी आप देखते हैं कि हमारे देश में जब किसी व्यक्ति की बात होती है तो उसका धर्म पहले देखा जाता है, उसकी जाति पहले देखी जाती है।
ऋषि के पिता पेशे से एक सामान्य चिकित्सक थे और जिन्होंने इंग्लैंड में अपना अच्छा व्यापार किया, जिसके बाद उनके बेटे ऋषि शुक्ल ने व्यापार को बढ़ाते हुए वर्तमान समय में अपनी संपत्ति को 3.1 बिलियन पाउंड बनाया है। एक सफल बिजनेसमैन के रूप में खुद को साबित करने के बाद उन्होंने इंग्लैंड की कंजर्वेटिव पार्टी को चुना और वर्तमान समय में वह इंग्लैंड के प्रधानमंत्री पद के दावेदार यानी कि पूरी तरह से साबित हो चुके हैं। अगर हम लोग ऋषि सुनक की शिक्षा की बात करें तो आप देखेंगे ऋषि की पूरी शिक्षा इंग्लैंड में ही हुई है और अपनी प्रारंभिक शिक्षा इंग्लैंड के वेंचेस्टर कॉलेज से पूरी की है। यह कॉलेज इंग्लैंड का एक प्रचलित बोर्डिंग बॉयज स्कूल है और इसके बाद लिंकन लिंकन यूनिवर्सिटी से उन्होंने स्नातक की शिक्षा पूरी की है। इसके बाद 2006 में स्टैनफोर्ड यूनिवर्सिटी से एमबीए की शिक्षा इन्होंने ली हुई है। इसके बाद उन्होंने व्यापार के क्षेत्र में बड़ी तेजी से काम किया और खुद को इंग्लैंड की कंजर्वेटिव पार्टी का एक प्रचलित चेहरा बना लिया और बहुत कम समय में आप देखेंगे इन्होंने इतनी राजनीतिक सफलता भी पा ली है। और इसी पढ़ाई में बचपन से ही अच्छे थे, उन्हें शिक्षा के क्षेत्र में बहुत सारे खिताब भी मिले। और वर्तमान समय में आप देखेंगे कि जो ऋषि सुनक प्रधानमंत्री यहाँ के हैं, ये भारतीय व्यापारी हैं जो नारायण मूर्ति के दमाद हैं, जो हमारे यहाँ के बिजनेस है ना नारायण मूर्ति, इनके दमाद हैं। भारत के अमीर लोगों में शुमार और विश्व की नामचीन टेक्नोलॉजी कंपनी इन्फोसिस के मालिक नारायण मूर्ति की बेटी अक्षता मूर्ति ऋषि सुनक की पत्नी है। और याद रहे इन दोनों की मुलाकात स्टैनफोर्ड यूनिवर्सिटी में एमबीए की डिग्री के दौरान हुई थी। और ऋषि और उनकी पत्नी अक्षता की मुलाकात एमबीए की डिग्री करते वक्त स्टैनफोर्ड यूनिवर्सिटी में हुई थी। और आप देखेंगे तब से दोनों एक दूसरे के साथ हैं और आगे चलकर इन्होंने शादी भी की और वर्तमान में इनकी ऋषि सुनक और अक्षता मूर्ति की दो बेटियां हैं, जिन्हें आप लोगों ने देख लीजिए, ये इनकी बेटी है दो और इनकी पत्नी है ऋषि सुनक की। अगर हम लोग ऋषि सुनक की राजनीतिक कैरियर की बात करें तो ऋषि सबसे पहले एक व्यापारी के तौर पर काम करते थे और उनकी राजनीतिक शुरुआत 2014 में हुई और इस साल ब्रिटेन के संसद के सदस्य बनते हैं। 2015 में ऋषि ने पहली बार रिचमंड से आम चुनाव लड़ा और बहुमत के साथ जीत हासिल की है। तो देखिए, भारत को किसी जाति धर्म का होने के कारण वहां प्रधानमंत्री नहीं बना दिया गया उन्हें, उन्होंने वहां की जनता का एक तरह से वोट पाया है, समझ रहे हैं आप लोग। इसके बाद उन्होंने 2015 से 2017 तक सांसद के तौर पर काम करते हुए अपने इलाके में खूब पिछलित पिछलता हासिल की है। और 2017 में वे पूर्व प्रधानमंत्री बोरिस जॉनसन ने ऋषि को ट्रेजरी का प्रमुख सचिव नियुक्त किया था। 2019 में ऋषि सुनक फिर से सांसद के रूप में चुने गए और बहुमत के साथ जीत भी दर्ज की इन्होंने।
इंग्लैंड इंग्लैंड ऋषि इंग्लैंड के एक प्रमुख नेता के रूप में तब प्रचलित हुए जब 2020 में ब्रिटेन के फाइनेंस मिनिस्टर के तौर पर उन्हें चुना गया। 2020 में वैश्विक महामारी फैली थी और जिसमें उन्होंने फाइनेंस मिनिस्टर के पद को बखूबी निभाया और कुछ बेहतरीन घोषणाएं की की वजह से देश भर में अपनी प्रचलता को और यानी कि अपनी प्रसिद्धि को और मजबूत किया। और 2021 में उन्होंने तीसरा बजट भी पेश किया, क्योंकि वित्त मंत्री ही आप देखते हैं कि बजट पेश करते हैं। जुलाई 2022 में ऋषि सुनक बोरिस जॉनसन को बदलने के लिए कंजर्वेटिव पार्टी के नेतृत्व में चुनाव में खड़े हुए और कुछ ही मतों से लिज ट्रस से चुनाव हार गए थे। प्रधानमंत्री पद की बात हो रही है। और सरकारी संकट के बीच लिज ट्रस के इस्तीफे के बाद ऋषि सुनक ने अक्टूबर 2022 में कंजर्वेटिव पार्टी के नेतृत्व का चुनाव जीता। अभी प्रधानमंत्री बन रहे हैं। और एक बात आप लोग याद रखिएगा, हमारे भारत में ऐसा नहीं हो सकता है कि अल्पसंख्यक कोई राष्ट्रपति बने या प्रधानमंत्री बने, मुख्यमंत्री बने, तो देखिए बिल्कुल हो सकता है। अगर आप देखिए कि हमारे देश में भी कोई अल्पसंख्यक समुदाय का लोग अगर जनता पर सभी धर्मों के लोगों को इकट्ठा कर पाता है, उन पर उन पर भरोसा, उनका भरोसा जीत पाता है, तो वो बेहतर। कोई मतलब आप सोचिए कि चुनाव लड़ सकता है और जीत सकता है। आप देखते भी होंगे, या हिंदू हो, मुस्लिम हो, जैन, सिख, ईसाई, सभी धर्म के लोग लड़ते हैं चुनाव। और ऐसी सी ऐसी ऐसी सीटें भी आप लोग देखने को मिलती होंगी जहां उस धर्म की जाति के या वोट कम ही होते हैं, फिर भी वो चुनाव जीत जाता है, क्योंकि हर धर्म में उसका, हर जाति में उसका एक वर्चस्व होता है, एक तरह से आप देखिए उसका भरोसा होता है। इनसे एक विवाद भी जुड़ा हुआ है कुछ। ब्रिटेन के जिस पार्टी गेट स्कैंडल के कारण बोरिस जॉनसन की अधिक किरकिरी हुई थी, उसकी आज सुनक पर भी पड़ी थी और सुनक पर भी पार्टी गेट स्कैंडल विषय में अर्थदंड लगाया गया था। उन्हें फिक्स्ड पेनल्टी नोटिस जारी किया गया था और इस पार्टी की तस्वीर और कुछ ईमेल लीक होने के पश्चात मामला गरमाया गया था और इस घटना के पश्चात सुनक की लोकप्रियता में गिरावट देखने को मिली थी। और ऋषि सुनक की भारतीय पत्नी क्वीन एलिजाबेथ से भी ज्यादा थी इनकी संपत्ति। ऋषि सुनक की पत्नी अक्षता मूर्ति भारत की कारोबारी नारायण मूर्ति की बेटी हैं और उनका इन्फोसिस में शेयर भी है और ऐसे में केवल डिविडेंड से उनकी हर साल अरबों की कमाई होती है। और लिज ट्रस के इस्तीफे के बाद भारतीय मूल के ऋषि सुनक ब्रिटेन के नए प्रधानमंत्री चुने गए हैं और पहली बार जब सुनक चुनाव लड़ रहे थे तब से ही उनकी पत्नी की इनकम को लेकर विवाद हो रहा था। दरअसल सुनक की पत्नी अक्षता मूर्ति इन्फोसिस कंपनी की फाउंडर नारायण मूर्ति की बेटी हैं और साल 2022 में उनको इन्फोसिस के शेयर से एक सौ छब्बीस दशमलव इकसठ करोड़ रुपए का लाभ मिला है। कंपनी में उनका जीरो दशमलव तिरानवे परसेंट का शेयर है, तो ये भी याद रखिएगा। तो एक शॉर्ट Biography आप लोग कह सकते हैं ऋषि सुनक की है। जब भी जो चर्चा में रहता है तो उसके बारे में हम लोग बात करते रहते हैं। किसी और के बारे में जानने की दिलचस्पी हो तो आप लोग उसका नाम नीचे लिख सकते हैं, उसके बारे में भी हम लोग बात कर लेंगे, ठीक है।